और इसे हम मिला लेते हैं। और ये स्वादिष्ट और हेल्दी भी है और बहुत जल्द बन जाने वाला रेसिपी है ये। आज मैं आपके साथ साबूदाने की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो यहाँ हम साबूदाना लिए हैं, जिसे हम 4 से 5 घंटा अच्छी तरह पानी में भिगो के इसे निकाल लिए हैं। साबूदाना बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। यहाँ हम दही लिए हैं। दही हमारी घर की जमाई हुई है, एकदम फ्रेश ताज़ी, और इसे हम फ्रिज में रख दिए थे तो ये बिल्कुल ही ठंडी है। तो इस रेसिपी के लिए दही एकदम ताज़ी और मीठी ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो दही को हम अच्छी तरह से फेंट लेते हैं। दही हमारी बहुत गाढ़ी है तो इसमें हम थोड़ा ठंडा पानी मिला देंगे और इसे एकदम स्मूथ कर लेंगे। और अब इस साबूदाने को हम इस दही के अंदर डाल देंगे। ये रेसिपी आपके पेट को बहुत ठंडक देगी और आप इसे बनाकर खाइएगा तो ये आपको बहुत ताजगी महसूस होगी, पेट भी भरा भरा लगेगा और ये हेल्दी भी बहुत होता है। और अब इसमें हम डाल देंगे सफ़ेद नमक जो हम रेगुलर खाते हैं, काला नमक। यहाँ हम एक हरी मिर्च को बारीक काट लिए हैं, इसे भी डाल देते हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं और अब इसे हम मिला देते हैं। और अब चलते हैं हम इसमें एक स्पेशल तड़का लगाने, जिससे कि ये साबूदाना और दही का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। गैस पे तड़का पैन चढ़ा दिए हैं और अब इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। इसमें हम सरसों डालेंगे और यहाँ हम तड़के के लिए लिए हैं मूंग दाल, चना दाल, उड़द दाल, मूंगफली और ये लाल मिर्च। इन सबको हम इसमें डाल देते हैं, इसे मिला लेते हैं। अब इसमें हम ये सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से पका लेंगे। तड़का हमारा हो गया है, गैस का फ्लेम हम बंद कर दिए हैं। और अब इसमें हम डालेंगे करी पत्ता।
अब इस तड़के को हम ये दही साबूदाना में डाल देंगे और इसे हम मिला लेते हैं। और ये हमारा दही साबूदाने की सबसे बेहतरीन रेसिपी बनके तैयार है। आपके पेट को ये बहुत ठंडक देगा और ये स्वादिष्ट और हेल्दी भी है और बहुत जल्द बन जाने वाला रेसिपी है ये। तो इस तरह से जब आपको कुछ अलग खाने का मन हो, इस रेसिपी को आप बनाकर खा सकते हैं। ये हमारी सबुदाना और दही की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी बनके तैयार है। आप भी इस तरीके से बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।